दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए जेमडी न्यूज चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन को ताकि आप देख पाएं लेटेस्ट न्यूज वीडियो सबसे पहले दोस्तो बोलिवूड एक्टरस स्री देवी का दिल का दोरा पढ़ने से दुबाई में निधन हो गया चोवन साल की स्री देवी पती बोनी कपूर और चोटी बेटी घुसी के साथ रवी वार को दुबाई में मोहित मारवर की सादी में शरीक उने गई थी स्री देवी के अचानक निधन की खबर से बोलिवूड समेत उनके फैंस गैरे सदमे में हैं 2017 में स्री देवी को फिल्मों में 50 साल पूरे हुए थे बता दे कि स्री देवी ने 2 जून 1996 को बोर्णी कपूर से लव मेरिज गी थी कहते हैं कि फिल्म सोलवा सावन में स्री देवी को देख बोर्णी उन पर फिदा हो गए थे बोनी और स्रीदेवी का प्यार कई टेडे मिटे रास्तों से ओकर गुजरा दरसल सुरू में ये एक तरफा प्यारी था भले ही इसकी सुरुआत फिल्म मिश्टर इंट्रिया से हुई हो लेकिन बोनी स्रीदेवी के प्यार में तभी पड़ गए थे जब वे 1970 के दसक में तमिल फिल्म में किया करती थी बोनी उनसे मिलने के लिए चेन नहीं भी गए लेकिन स्रीदेवी के सिंगापूर में होने के कारण उनसे मुलाकात नहीं हुई फिर उनकी डेब्यू हिंदी फिल्म सोलम है सावन से रिलीज हुई और इसे देखकर बोनी इतने प्रवाविद हुए के उन्होंने तै कर लिया कि वे बतोर प्रडूसर स्रीदेवी के साथ फिल्म में काम करेंगे एक दिन बोनी स्रीदेवी से मिलने उनकी फिल्म के सैट पर पहुचे तब स्रीदेवी ने बताया कि उनका काम उनकी माँ देखती है जब बोनी अपनी होने वाली साथ से मिले तो उन्होंने कहा कि स्रीदेवी फिल्म मिश्टर इंडिया में काम तो कर सकती है लेकिन उनकी फीस 10 लाख रुप होगी बोनी ने जवाब दिया कि वे 11 लाख रुपे देंगे स्रीदेवी की माखुस होई और उस तरह बोनी कपूर के अपने प्यार के करीब आने का मोका मिल गया उन्होंने स्रीदेवी के लिए खास इंतजाम किये लेकिन अभी भी बोनी की मंजिल दूरी थी इधर स्रीदेवी कथित तोर पर मिथुन चक्रवर्ती के प्यार में थी और उधर बोनी ने मोना कपूर से अरेंज मेरिज कर ली थी बाद में जब मिथुन से स्रीदेवी का अलगाव हो गया और बोनी ने उनसे नजदी के बढ़ानी शुरू कर दी वे एक बार उनसे मिलने स्विट जरलेंड भी पहुँच गए थे इस कहानी में एहम मोड तब आया जब स्रीदेवी की मा बहुत बिमार हुई और उनका अमेरिका में इलाद चला इस दोरान बोनी कपूर ने स्रीदेवी का मानसिक, भावनात्मक और आर्थिक रूप से सायोग किया उनकी मा का कर्ज भी बोनी ने चुकाया स्रीदेवी उनके इस समरपन से बेहत प्रभावित हुई और उन्होंने बोनी के प्रोपोजल को हा कह दिया स्री देवी ने 1996 में अपने फैंस और फिलम इंडस्ट्री के लोगों को चोकाते हुए कहा कि उन्होंने अपने से 8 साल बड़े उम्र के बोलिवुड प्रडूसर बोनी कपूर के साथ साथी कर ली कहा जाता है कि स्री देवी यह साथी टालना चाती थी लेकिन कुछ ऐसा हुआ कि उन्हें यह साथी करने ही पड़ी मीडिया में उस समय चली ख़बरों के अनुसार जब स्री देवी की साथे फिलम प्रडूसर बोनी कपूर से भूई उस दोरान में प्रेगनेंट थी बाद में उनकी दो बेटिया जानवी और खुसे कपूर हुई तो दोस्तों उमीद करते हैं आपको हमारे द्वारा बताएगे जानकरी पसंद आई होगी हमारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट बोक्स में कमेंट जरूर करें